बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। इंग्लिश लर्निंग के इस इम्पॉर्टेंट लेक्चर के अंदर हम future continuous tense को, जिसे हम फ्यूचर प्रोग्रेसिव टेंस भी कहते हैं, उसके स्ट्रक्चर को, नेगेटिव और इंटेरोगेटिव सेंटेंसेस को बनाने का तरीका और कुछ एग्जाम्पल्स को डिस्कस करेंगे। What is future continuous tense? Future continuous tense को हम फ्यूचर प्रोग्रेसिव टेंस भी कहते हैं और ये किसी भी ऐसे एक्शन को रिप्रेजेंट करने के लिए इस्तेमाल होता है जिसके future में होने की उम्मीद हो, यानी ऐसा ऑनगोइंग एक्शन जिस एक्शन ने future में परफॉर्म होना हो, उसको रिप्रेजेंट करने के लिए हम future continuous tense का इस्तेमाल करते हैं। इसकी पहचान कुछ इस तरह से है कि जो उर्दू सेंटेंसेस होते हैं उनके आखिर में रहा होगा, रही होगी, रहे होंगे वगैरह आते हैं। ठीक है, तो ये ऐसे ऑनगोइंग एक्शन है जिन्होंने future में परफॉर्म होना है। इसको बनाने का स्ट्रक्चर कुछ इस तरह से है कि सबसे पहले हम सब्जेक्ट यूज़ करेंगे, यानी वो हिस्सा जो एक्शन को परफॉर्म कर रहा होगा, फिर विल या शैल का इजाफा किया जाएगा, फिर हम बी लगाएंगे, then verb की फर्स्ट फॉर्म और फिर साथ आईएनजी लगा देंगे, यानी वर्ब की आईएनजी फॉर्म और फिर ऑब्जेक्ट या सेंटेंस का बाकी पार्ट आ जाएगा। यूजुअली आमतौर पे हम जो है आई या वी के साथ शैल का इजाफा करते हैं और बाकी जितने भी सब्जेक्ट होते हैं उन सब के साथ हम विल का इजाफा करते हैं। तो हम यहाँ देख सकते हैं, यहाँ लिखा हुआ है हम हॉकी खेल रहे होंगे, तो इसको इस तरह से ट्रांसलेट किया हुआ है, we subject आ गया, वी के साथ आमतौर पे शैल आता है, फिर बी आएगा, फिर वर्ब की आईएनजी फॉर्म आ गई, then hockey object आ गया। इसी तरह से आप ख़त लिख रहे होंगे तो you subject आ गया, यू के साथ विल आएगा, बी लगा देंगे, फिर वर्ब की आईएनजी फॉर्म आ गई और फिर उसके बाद ऑब्जेक्ट आ गया। इसी तरह से मोची जूते पॉलिश कर रहा होगा तो इसका मोची की जगह कॉबलर आ गया, will be polishing, polishing जो है ये वर्ब की आईएनजी फॉर्म आ गई और फिर इसी तरह से ऑब्जेक्ट आ गया शूज। जनरल रूल ये है कि अगर कोई भी ऐसे सेंटेंसेस होंगे जिनमें एडवाइस यानी कोई नसीहत की होगी, कोई हुक्म दिया होगा, कोई धमकी दी हुई होगी, कोई वादा किया होगा या कोई पुख्ता इरादा किया हुआ होगा, स्ट्रॉन्ग इंटेंशन होगी, तो दोनों एक दूसरे को रिप्लेस कर देंगे। रिप्लेस करने का मतलब है विल की जगह पे हम शैल का इस्तेमाल कर लेंगे और फिर शैल की जगह पे हम जहां यूज होता है वहां विल का लगा देंगे। नेगेटिव सेंटेंसेस को बनाने का स्ट्रक्चर कुछ इस तरह से है कि सबसे पहले उसी तरह से सब्जेक्ट, उसके बाद will shall और उसके बाद नॉट आ जाएगा, यानी विल और शैल के बाद हम नॉट लगा देंगे और बाकी सारा स्ट्रक्चर एज it is आ जाएगा।
सेम वही रूल, आई और वी के साथ हम शेल लगाएंगे, बाकी सब के साथ हम विल का इस्तेमाल करेंगे। जैसे हम यहाँ देख सकते हैं कि सेम सेंटेंसेस को जब हमने नेगेटिव में चेंज किया है कि हम हॉकी नहीं खेल रहे होंगे, तो शेल के बाद नॉट आ गया, इसी तरह विल के बाद नॉट आ गया, और इसी तरह जहाँ जहाँ भी हमें विल या शेल नज़र आएगा सेंटेंस में, उसके बाद हम नॉट लगा देंगे। इंटेरोगेटिव सेंटेंसेस को बनाने का तरीका भी सिंपल है। इसमें हम विल या शेल को शुरू में ले आएंगे और बाकी सारा सेंटेंस का पार्ट वैसे ही रहेगा। तो उसी तरह से बाकी रूल्स वैसे ही होंगे। देख सकते हैं हम यहाँ, क्या हम हॉकी खेल रहे होंगे, तो शेल शुरू में आ गया और बाकी सारा सेंटेंस एज इट इज़ आ गया, सब्जेक्ट, फिर बी, फिर वर्ब की आईएनजी फॉर्म, फिर ऑब्जेक्ट। इसी तरह से क्या आप ख़त लिख रहे होंगे, तो विल शुरू में आ गया, बाकी सारा सेंटेंस का पार्ट वैसे ही आ गया। So here is the practice part. अगर हम चाहते हैं कि हमें जो भी हमने सीखा है उस पर हमें मज़ीद ग्रिप हो और हमें इंग्लिश कम्युनिकेशन में इन टेंसेस का इस्तेमाल और बेहतर हो जाए, तो आई वुड रिकमेंड कि आप टेन टू फिफ्टीन सेंटेंसेस को ट्रांसलेट करें और उनको नेगेटिव और इंटेरोगेटिव फॉर्म में भी ज़रूर चेंज करें। और यहाँ आप कमेंट के अंदर कोई से दो सेंटेंसेस उनकी कॉरेस्पॉन्डिंग नेगेटिव और इंटेरोगेटिव फॉर्म के साथ लिख सकते हैं। अगर आप गलत होंगे तो हम आपको करेक्ट कर देंगे और इस तरह जो बाकी लोग वीडियोस देखेंगे उनको भी आपकी तरफ से एक छोटी सी हेल्प मिल जाएगी। Thank you so much, that was all for this lecture. उम्मीद है आपको इसकी समझ आई होगी। सो वी रिक्वेस्ट यू कि आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को ज़रूर क्लिक कर लें ताकि आपको आइंदा आने वाली ऐसी बहुत सारी यूज़फुल वीडियोस मिल सकें जो आपको इंग्लिश सीखने में बहुत ज़्यादा हेल्प कर सकें। थैंक यू, अल्लाह हाफिज़।